ओके गाइस, सो अब ना नेक्स्ट चैप्टर में मैं आपको margin के बारे में बताता हूँ, ठीक है, कि CSS की एक जो प्रॉपर्टी होती है ना margin, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो फटाफट से मैं एक फाइल बना लेता हूँ, इसको नाम दे देता हूँ, हमारा सिक्स tutorial है ये CSS का, तो इसको मैं नाम दे देता हूँ सिक्स, इसमें दे देता हूँ CSS margins, okay, dot H T M L, ठीक है। और फटाक से अपनी बॉयलर प्लेट ले आते हैं और इसको भी नाम दे देते हैं margin, टाइटल पे CSS margins. मुझे अभी ना बहुत सारे लोगों ने एक, एक दो लोगों के पर्सनल कमेंट्स आए कि आप ये बार-बार क्यों लिखते हो, आप मतलब सीधे कॉपी पेस्ट कर लो या इसको छोड़ दो, ये उतना ज़रूरी नहीं है। लेकिन देखो क्या होता है ना, इसको बेस्ट प्रैक्टिस कहते हैं, ठीक है। आप कोई चीज़ को क्विट मत करो, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ को छोड़ दिया जाए, ठीक है। आप कंटिन्यू करते रहोगे आपकी आदत पड़ेगी। जैसे देखो मेरी आदत पड़ी हुई है ना, मुझको परफेक्शन से करना आदत एक अच्छी आदत होती है, एक बेस्ट प्रैक्टिस होती है, तो वो करना ज़्यादा अच्छा है। ये मतलब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, बट एज अ कोडर आपको परफेक्शनिस्ट होना ही चाहिए, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ठीक है, अपन margin के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो देखो margin क्या होता है बेसिकली, जो margin CSS की जो margin property है ना, इसे बेसिकली किसी भी एलिमेंट के चारों तरफ स्पेस देने के लिए बनाया जाता है, ठीक है। मान लो जैसे आप चाहते हो कि एक आपके पास एक पैराग्राफ है और आप उसके नीचे एक और पैराग्राफ डालना चाहते हो, लेकिन देखो दोनों के बीच में आपको कोई ब्रेक देना पड़ता है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। तो अगर आप ब्रेक दोगे तो क्या होगा, वो नीचे उसकी नीचे की स्पेस आती जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हो कि साइड पे भी आए, ऊपर भी आए, right side, left side, top, bottom, सब जगह स्पेस आए, लेकिन वो एलिमेंट में आए, वहाँ पे ब्रेक का यूज़ मुझे नहीं करना है। मतलब मैं किसी एलिमेंट के चारों तरफ स्पेस देने की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे ना हम CSS की margin property का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब फटाक से इसको एक प्रैक्टिकल के रूप में देखते हैं कि अपन ये जो करने वाले हैं ये बेसिकली क्या करने वाले हैं और क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ मैं एक एच टू ले लेता हूँ सबसे पहले और यहाँ लिख देता हूँ this is Sharad Khare tutorial of margins, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखो, अब एच टू पे हम कुछ नहीं करेंगे, हम जो करेंगे ना, मैं डी आई वी पे दिखाता हूँ आपको करके, क्योंकि उसमें ना अच्छे से समझ में आता है ये। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फिर से हमारा लॉरम, ठीक है, और इसको कर देता हूँ वर्ड वेब ताकि आप लोगों को दिख जाए प्रॉपरली। हमने ये सेव कर दिया। और हाँ, ये काम मैंने एक और काम नहीं किया है, और वो काम ये है कि हमको अपना लाइव सर्वर ओपन करना है। तो ये मैं लाइव सर्वर फटाक से पहले ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे लिखूँगा लोकल होस्ट डबल फाइव डबल ज़ीरो। ये मेरा आ गया लाइव सर्वर और मैंने ये CSS margin का जो फाइल बनाया था ये आ गया। ये एच टी आई क्या हो गया ये, अच्छा सॉरी स्पेलिंग मिस्टेक <laughs> ठीक है, ये देखो आ गया ये this is tutorial of margin something. अब देखो हम ना इस डी आई वी पे पूरा margin करेंगे, ठीक है। अब देखो ये डी आई वी देखो, इधर में स्पेस नहीं है, इधर अलग स्पेस है, इधर अलग स्पेस है, यहाँ अलग स्पेस है, ठीक है। मुझे ना इसको सेंटर की पोजीशन या कहीं पर लेके आना है ये पूरे पोर्शन को, ठीक है। विदाउट ब्रेक का यूज़ किया या विदाउट एनी अदर कोडिंग मुझे लेके आना है। तो मैं क्या करूँगा, देखो सबसे पहले मैं इनलाइन की जगह इंटरनल स्टाइल शीट लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ लिखता हूँ स्टाइल। और यहाँ पर क्योंकि मुझे किसके अंदर करना है, डी आई वी के अंदर, तो मैं क्या करूँगा डी आई वी, ठीक है। इस डी आई वी में मैं एक कंडीशन दूंगा कि सबसे पहले आप लोगों को समझाने के लिए इसका जो बॉर्डर है, ताकि आप लोग को समझ में आए, इसका बॉर्डर को तुम कर दो यार वन पी एक्स कर दो सॉलिड, ठीक है, और ब्लैक कर दो, ठीक है। तो देखो ये हो गया, मैं इसको और जूम कर देता हूँ, ठीक है, ये हो गया बॉर्डर। अब आप लोग को समझ में आएगा मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और सबसे पहले एक margin की तीन से चार अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है। तो हम एक एक प्रॉपर्टी को, एक एक जो शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी बेसिकली बोलते हैं उसको, हम उसको देखेंगे। जैसे कि मुझे मान लो ये टॉप के एरिया पे स्पेस देना है, ठीक है, टॉप के एरिया पे देना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा margin, ये देखो टॉप, ठीक है, और margin-top को मैं हंड्रेड पिक्सल कर देता हूँ, इसको सेव कर देता हूँ। ये देखो ये नीचे आ गया, मतलब ऊपर जो एलिमेंट सबसे ऊपर है उस एलिमेंट से हंड्रेड पिक्सल, ओके। अब सेम मैं नीचे करता हूँ, मैं नीचे पे margin दे देता हूँ margin-bottom, और margin-bottom कर देता हूँ सेम हंड्रेड पी एक्स। अब अगर यहाँ पर कोई वैल्यू होती तो यहाँ वाली जो वैल्यू है ना, यहाँ पर जो वैल्यू होती इस वैल्यू से वो हंड्रेड पिक्सल ऊपर आ जाता, ठीक है, मतलब उस वैल्यू के बीच में एक डिफरेंस आ जाता, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रुको कर भी देता हूँ इसको, एक यहाँ पर ना मैं एक और ले लेता हूँ हेडिंग, ठीक है, और इसको लिख देता हूँ दिस इज bottom हेडिंग, ऐसे कर देता हूँ तो क्लियर हो जाएगा। देखो आ गया हंड्रेड ऊपर और हंड्रेड नीचे, ठीक है।
अब मैं क्या करता हूँ, इसको बोलता हूँ कि राइट दे दे। आपको एक चीज़ और बताता हूँ ना मैं, हमारा जो क्लॉकवाइज अपन बात करते हैं ना, ये क्लॉकवाइज ही चलता है, ये एंटी क्लॉकवाइज नहीं चलेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। margin मैं इसको क्यों बता रहा हूँ क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि अभी आपको समझ में आएगा कि मैं किस क्लॉकवाइज की बात कर रहा हूँ। आप एक सीरीज़ याद रखना कि margin जो है वो पहले top होता है, फिर राइट होता है, उसके बाद फिर bottom होता है, फिर लेफ्ट होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना, फिर मैं आगे समझाता हूँ मैंने ऐसा क्यों कहा, ठीक है। तो अभी हमने top कर लिया, bottom कर लिया, अब हम राइट करेंगे, ठीक है। तो राइट में मैं क्या लिखूंगा, margin-right, और margin-right को मैं कर देता हूँ 150, ठीक है। तो ये देखो राइट साइड के स्क्रीन से 150 ये आ गया, ओके। अब मैं लेफ्ट वाला भी कर देता हूँ, margin-left, लेफ्ट में कर देता हूँ मैं 80, ताकि वो थोड़ा सा आ, एक साइड पे दिखे। ये देखो, ठीक है, मतलब ऊपर 100, नीचे 100, राइट में 150 और लेफ्ट में 80, ठीक है। और इसको और अच्छे से दिखाने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसका कलर चेंज कर देता हूँ। इसका कलर जो बैकग्राउंड कलर है वो बैकग्राउंड कलर इसका कर देता हूँ मैं, आ, मुझे ग्रीन पसंद है, मैं ग्रीन ही कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन फिर मुझे फॉन्ट का कलर भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। देखो ये सेंटर टाइप में आ गया ना, ये जो होता है ना इसी को बोलते हैं हमारा margin. और ये margin को अगर स्पेशल मतलब अलग से सेपरेटली दोगे तो आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको देने का एक दो तरीके और हैं। अभी तो आपने सीख लिया कि आप इंडिविजुअली इंडिविजुअली दे रहे हो, ठीक है। लेकिन क्या होता है, आप देखना बहुत जगह पे जब आप कहीं पर CSS जाओगे ना, तो आप देखना आप इस तरह से लिखा हुआ नहीं पाओगे। इसको लिखने का एक और तरीका है, शॉर्ट हैंड तरीका बोला जाता है उसको, शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी होती है उसको, वो उस तरीके से लिखा जाता है। और उसको मैं दिखाता हूँ, उसको मैं दिखाता हूँ आपको। अब DIV पे नहीं दिखाता आपको, मैं एक यहाँ पे ना P बना लेते हैं, पैराग्राफ बना लेते हैं, ठीक है। और इस पे भी अपन लॉरम कर देते हैं, ठीक है, ऐसे कर देते हैं, ये नीचे वाला, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ अभी। अब देखो ये यहाँ पे हेडिंग है, ये यहाँ पे है, अब मैं इस पे करता हूँ, ठीक है, मतलब जो हमारा पैराग्राफ है। तो पैराग्राफ पे करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर से जाना पड़ेगा ऊपर और यहाँ पर पैराग्राफ पे देना है मुझको। तो पैराग्राफ पे मैं क्या कंडीशन दूंगा, तो अब आप देखो, पहले तो मैं इसका बैकग्राउंड को वो कर देता हूँ, बैकग्राउंड कलर इसका सेम कर देता हूँ ग्रीन, ठीक है। सबसे पहले तो आप लोग को समझ में आए। अब देखो हम इस तरीके से नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे यही, लेकिन इस तरीके से नहीं लिखेंगे। हम कैसे लिखेंगे, हम पहले लिखेंगे margin, ठीक है, और उसके बाद हम पहला लिखेंगे हंड्रेड पी एक्स, ओके। उसके बाद हम स्पेस देंगे, ठीक, और इस स्पेस में हम लिखेंगे हंड्रेड पी एक्स, ओके। फिर उसके बाद फिर हम नीचे जाएंगे, यहाँ लिखेंगे वन फिफ्टी पी एक्स, ठीक है, और उसके बाद हम लिखेंगे एट्टी पी एक्स, ठीक है। अब मैं सेव करता हूँ और ये देखो, ठीक है, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, देखो इसमें क्या होता है कि जो ये जो वैल्यू जो मैंने आपको बताया था ना पहले कि ये क्लॉकवाइज ऐसे जाता है, याद है जो मैंने आपको बताया था, वो यही है। देखो ये जो वैल्यू है ना, ये आपकी हंड्रेड है, ये फर्स्ट वाली, ठीक है। उसके बाद ना ये राइट मार्जिन पे जाता है, ये जो है ना ये हंड्रेड है, ये हंड्रेड था और उसमें देखो पुराने वाले में ये वन फिफ्टी था, मैं आपको वही दिखाना चाह रहा हूँ। ये पुराने वाले में वन फिफ्टी था और ये हंड्रेड है, तो ये ऐसे घूम रहा है अभी। अभी ये हो गया टॉप, ये हो गया राइट, ये हो गया बॉटम और ये हो गया लेफ्ट। मतलब टॉप, इधर राइट, इधर बॉटम, इधर लेफ्ट। लेफ्ट में हमने कितना दिया है देखो एट्टी, ये एट्टी और ये आपका हंड्रेड, और नीचे जो है ये वन फिफ्टी है, ये देखो इसके बीच वन फिफ्टी है और ऊपर हंड्रेड, ठीक है। तो जब भी आप अलग-अलग सेट करोगे तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, लेकिन आप अगर ऐसे लिखोगे तो आपको टॉप राइट बॉटम लेफ्ट ऐसे लिखना पड़ेगा। अब इसको एक तरीके से और लिखा जाता है इसी को, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको आम, ऐसे कर देता हूँ, ठीक है, आपके समझाने के लिए, ताकि आप लोग समझ जाओ। इसको एक तरीके से और लिखते हैं, देखो ये एज इट इज़ डिफ़ॉल्ट हो गया बाय डिफ़ॉल्ट। अब इसको तीन होता है, अब यहाँ पे फिर मैं लिखता हूँ मार्जिन, ठीक है। अब अगर मान लो मैं यहाँ पे दे देता हूँ, आम, क्या दे दूँ मैं, मैं यहाँ पे दे देता हूँ hundred, okay, hundred P x, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ वन फिफ्टी पी एक्स, ठीक है, और one fifty, okay, one fifty P x, और यहाँ पे दे देता हूँ एट्टी पी एक्स। अब इससे आप क्या समझोगे, देखते हैं। देखो कुछ समझ में आया, इसमें से क्लियर नहीं हो रहा है, मैं आपको समझाता हूँ। देखो ये जो सबसे ऊपर वाला है ना, ये वाला हंड्रेड, पहले वाले में क्या था, टॉप राइट बॉटम लेफ्ट। अब इसमें क्या हो गया, ये वाला टॉप हो गया, ठीक है, सेम एज इट इज, लेकिन ये जो 150 है ना, ये 150 राइट और लेफ्ट होता है, ठीक है। देखो यहाँ वाला और यहाँ वाला एकदम इक्वल है, तो ये जो है ये आपका 100 पहला वाला, दूसरा राइट लेफ्ट वाला मिडिल वाला, इसकी वैल्यू सेम हो गई है, और ये जो 80 है ये है हमारा बॉटम, ठीक है, मतलब जब थ्री वाला रहेगा तो इसमें ये टॉप रहेगा, ये राइट लेफ्ट रहेगा और ये bottom रहेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब इसको एक तरीके से और लिखा जाता है। मैं आपको ये अलग-अलग तरीके इसलिए बता रहा हूँ कि ये आपके लिए नहीं है, ये आपके कोडिंग समझने के लिए है। क्योंकि जब आप किसी ग्रुप में काम करोगे एज अ डेवलपर, है ना, किसी कंपनी में काम करोगे तो वहाँ पर आपको इंडिविजुअली तो कोड करने दिया नहीं जाएगा, आपको ग्रुप में करना है। तब वहाँ पर किसी और की कोडिंग को आप पढ़ सकते हो। तो उसका ये तरीका आपको मैं समझा रहा हूँ कि ये ये तरीके से भी लिखा जाता है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना। ठीक है, अब देखो मैं यहाँ फिर से करता हूँ margin. ठीक है, अभी मेरा इक्वल हो गया ना, देखो फिर से लंबा हो गया सब कुछ ठीक ठाक। अब मैं फिर यहाँ करता हूँ margin, और अब पहले दिया हमने चार वैल्यू, अब दिया दो तीन वैल्यू, अब मैं देता हूँ दो वैल्यू। दो वैल्यू कौन सी दे दूँ, एक दे देता हूँ हंड्रेड पी एक्स और एक दे देता हूँ वन फिफ्टी पी एक्स। ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा, अब इसमें ये होगा कि टॉप और bottom, जो टॉप और bottom है वो हंड्रेड हो जाएगा और जो मेरा राइट और लेफ्ट है वो वन फिफ्टी हो जाएगा। देखो टॉप और bottom हंड्रेड हो गया इक्वल, और इधर का मतलब लेफ्ट और राइट, राइट और लेफ्ट इक्वल, राइट और लेफ्ट मेरा वन फिफ्टी, टॉप और bottom मेरा हंड्रेड। ठीक है, ये इस तरह से चलता है। पहले वाला क्या था, हम फिर से रिपीट करते हैं, टॉप, ठीक है, टॉप राइट bottom left, उसके बाद टॉप राइट लेफ्ट फिर bottom, उसके बाद बोलो टॉप bottom राइट लेफ्ट। ठीक है, अब फिर मैं एक और वैल्यू आपको बताता हूँ, फिर इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। मैं कमेंट आउट को ऐसे ही छोड़ दूंगा ताकि आप लोग के लिए रेफरेंस के लिए हो जाए। ठीक है, अब मान लो कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है margin और ये लिखा है हंड्रेड पी एक्स, तो क्या होगा, तो इस सिस्टम में क्या होगा, चारों तरफ की margin जो है वो हंड्रेड हो जाएगी। ठीक है, ये देखो ऊपर हंड्रेड, नीचे hundred, right hundred, left hundred, सब हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, जब हमने सिंगल लिखा तो चारों साइड है, और जब हमने अलग-अलग तरीके से लिखा तो उसकी अलग-अलग वैल्यू आती है। ठीक है, तो होप आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये आप समझ गए होंगे कि ये जो margin है ये बेसिकली कैसे काम करेगा। ठीक है, और इसमें क्या होता है, एक और वैल्यू होती है, मैं यहाँ पे फिर से इसको कमेंट आउट कर देता हूँ और कमेंट ओपन। इसमें एक तरीके से और लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं margin और फिर हम कर देते हैं इसको ऑटो। तो margin auto में क्या होता है, कोई भी document या कोई भी element margin auto में क्या करता है, अगर उसको हमने विड्थ डिफाइन नहीं करी, जैसे इसमें देखो विड्थ हमने डिफाइन नहीं करी है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, margin को स्क्रीन margin के हिसाब से अपने हिसाब से सेट कर लेगा, क्योंकि हमने ना अभी इसको बॉर्डर दिया, ना हमने अभी इसको विड्थ दिया, हमने कुछ भी नहीं दिया ना, तो ये अपने हिसाब से करेगा। अब अगर मैं इसको बोल देता हूँ कि यार एक काम करो, आप अपनी विड्थ को ना 400 कर लो, 300 कर लो, तो देखो ये कैसे करता है, ठीक है। मैं यहाँ क्या करता हूँ, पी है इसकी, इसकी जो बैकग्राउंड कलर, ठीक है, मैं इसका विड्थ जो है ना, ये विड्थ कर देता हूँ मान लो 300 पिक्सल जस्ट सपोज, ठीक है। तो ये देखो ये अपने हिसाब से उसको सेट कर लेता है। तो अगर मैंने यहाँ पे margin auto दिया है, अगर मैं इसको हटा दूँ तो क्या होगा, कट कर देता हूँ, क्या होगा, ये लेफ्ट साइड चला जाएगा, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू है इसकी लेफ्ट में। लेकिन मैंने जब इसको बोला कि आप margin auto कर लो, तो ये क्या करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप को सेट करेगा। तो एक तरह से वो ये लेगा कि ऑटोमेटिकली मैं एक वैल्यू ले लेता हूँ, मान लो 100 पिक्सल, और 100 पिक्सल को वो चारों तरफ लगा देगा, ऑटो कर देगा, स्क्रीन साइज़ के हिसाब से वो अपने आप को सेट कर लेता है। तो ये जो फंक्शन होता है ना, इसको कहते हैं ऑटो। उसने 100 100 इस टाइप से सेट कर लिया। नीचे वाला bottom था तो उसने उसको ज़्यादा वैल्यू नहीं दी और सीधे सीधे उसने हार्डली यहाँ पे 10 20 50 पिक्सल कुछ करके सेट कर दिया उसने, ठीक है। तो ये होता है हमारा ऑटो। तो मैक्सिमम जब हम कोडिंग में यूज़ करते हैं तो हम ऑटो का यूज़ करते हैं ताकि वो अपने हिसाब से सेंटर पे आ जाए। अदरवाइज़ हमारे पास ये सारे ऑप्शन भी हैं, अगर हमको डिज़ाइनिंग को थोड़ा सा और परफेक्ट करना है तो हम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से I think आप margin को थोड़ा बहुत तो सब समझ गए होंगे कि किस तरह से काम करता है ये, ठीक है। अब जस्ट सपोज आपको क्या करना है, आपको करना है मान लो एक नया बना लेते हैं पैराग्राफ, ठीक है, नीचे में, और इसको ना आ, रुको, एच एच टू पे नहीं, इसको इसको मैं पहले एच वन कर देता हूँ, ठीक है। हम एच वन पे करते हैं क्योंकि एच टू हमने कर लिया ना, हमको फिर से नई क्लास बनानी पड़ेगी नहीं तो। अब जैसे एच वन है, जैसे ये वाला, अब इस पे करते हैं। इस पे ना क्या होता है, जैसे मान लो आप चाहते हो कि मैं इधर का ना बढ़ाऊँ, इधर का बढ़ाऊँ बस, लेकिन मैं इसको ना बढ़ाऊँ, इसको बढ़ाऊँ और इसको भी बढ़ाऊँ, लेकिन इसको ना बढ़ाऊँ, मतलब मुझे कुछ वैल्यू पे खेलना है, चारों वैल्यू चाहिए मुझको, लेकिन मुझे कुछ वैल्यू पे खेलना है। तो मैं ऐसे नहीं कर सकता कि मैं margin-left दे दिया, margin-bottom दे दिया, ठीक है, ये देना अलग बात है, लेकिन अगर इस तरह से मैं नहीं देना चाहता, इस तरह से लिखना चाहता हूँ तो मैं कैसे लिखूँगा। तो इसके लिए क्या होता है, मैं फिर से आ जाता हूँ, एक हम अपना दूसरा स्टाइल बना लेते हैं। हमारा किसका है ये, एच वन का है, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ एच वन, और एच वन पे अब मैं क्या करूँगा, एच वन पे सबसे पहले तो देखो इसको मैं बॉर्डर दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। बॉर्डर सॉलिड कर देता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है, और इसको दे देता हूँ one P X, one pixel, ठीक है, सेव। तो ये मेरा देखो दिस इज़ bottom heading आ गया नीचे में। इसको ऊपर ले जाएं, ऊपर ले जाता हूँ, चलो मैं ऊपर ले जाता हूँ ताकि आप लोगों को ना अच्छे से दिखेगा। फिर ये बॉडी एच टू के पास ले जाते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ये ऊपर आ गया।
ये आ गया ऊपर में, दिस इज bottom हेडिंग, ठीक है। अब, अब क्या होगा, अब अगर मुझको इसको सेट करना है margin पे यहाँ पे, तो देखो मैं क्या करूँगा, मैं दूंगा margin, ठीक है। इसको बेसिकली ना कोलैप्स कहा जाता है, जो मैं कर रहा हूँ ना इसको कोलैप्स कहते हैं, ठीक है। तो अब जैसे मुझे top की margin को ज़ीरो रखना है, मैं नहीं चाहता उस पर कुछ दूँ, मुझे right की margin को भी ज़ीरो रखना है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो bottom की margin है ना वो हो जाए फिफ्टी, ठीक है, और जो left की margin है मैं उसको भी ज़ीरो रखना चाहता हूँ। तो मैं इसको कुछ इस तरीके से लिखूँगा। देखो top की margin ज़ीरो थी, है ना, फिर right की margin भी हमने ज़ीरो दी, ये देखो ज़ीरो है, कुछ नहीं है, लेकिन जो bottom की margin हमने फिफ्टी कर दी, ये देखो फिफ्टी आ गया दोनों के बीच में, नेक्स्ट एलिमेंट और इसके बीच में, और left की margin भी हमने ज़ीरो कर दी, ठीक है। तो अगर आपको पर्टिकुलरली एक साइड की margin बढ़ानी है बिना ऐसे लिखे हुए, ऐसे बिना लिखे हुए इस तरीके से, तो आप इस तरीके से भी बढ़ा सकते हो। इसीलिए मैंने आपको बोला कि ये जो सिस्टम होता है ना, इस सिस्टम को आप याद रखो कि कहाँ कहाँ पे क्या किया जाता है। इसीलिए मैंने बोला कि वो क्लॉक को ऐसे घूमता है, ठीक है, इस तरीके से घूमेगा, तो इसका ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। अब मान लो मैं अगर, अ, यहाँ पे कर देता हूँ, मुझे ये लास्ट वाला बढ़ाना है, लास्ट वाला क्या है हमारा left है, अब left को मैं फिफ्टी कर देता हूँ या left को मैं थर्टी करता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज मत हो, ठीक है। अब मैं सेव करता हूँ तो ये देखो left में थर्टी आ गया, ठीक है। right में मैं सेवेंटी कर देता हूँ, यहाँ पे मैं सेवेंटी कर देता हूँ, सेवेंटी पी एक्स, तो ये देखो right में सेवेंटी आ गया। तो ये इस तरीके से ये चीज़ काम करती है, ओके। और इसमें मैं margin है, ठीक है। अब मैं अगले चैप्टर में ना आपको, क्योंकि margin हमारा लगभग लगभग ख़त्म हो गया है, ओके। अब मैं अगले चैप्टर में ना आपको बताता हूँ padding के बारे में, ठीक है। margin और padding में आ, लोगों को लगता है कि कोई अंतर नहीं है, लेकिन margin और padding में बहुत अंतर होता है। margin क्या होती है, देखो ये जो बॉर्डर मैंने दिया आप लोगों को ना, ये इसीलिए दिखाया। margin देखो इस बॉर्डर के बाहर वाला काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मुझे इस बॉर्डर के अंदर कुछ देना है तो मैं कैसे करूं, उसके लिए मैं padding का यूज़ करूंगा, ठीक है। उसको मैं आपको नेक्स्ट, मतलब दूसरे चैप्टर में बताता हूं, ओके। चलो।